Hello everyone, welcome to Solution Hub आज की वीडियो में हम पढ़ने वाले लिटरेरी टर्म जिसका नाम है हाइपर बोल इसे हिंदी में अती शोक्ती अलंकार भी कहते हैं तो चलिए जानते हैं इसके बारे में कि क्या है इसके अंदर So a bold over or exaggerated statement In Greek it means overshooting तो ये एक exaggerated statement है यानि कि किसी बात को हम जब बढ़ा चड़ा कर मतलब जितना उसे नहीं बोलना चाहिए उतना ज़्यादा बढ़ा चड़ा कर बोल देते हैं जिसका कोई sense भी नहीं बन पाता है फिर कि ये बात possible होगी भी या नहीं तो उस चीज को कहा जाता है hyperboil या फिर इसे हिंदी में अतिश्योक्ति अलंकार भी कहते हैं इन ग्रीक इट मेंस ओवर्शूटिंग अब ग्रीक के अंदर इसका meaning है ओवर्शूटिंग ओवर्शूटिंग का क्या meaning होता है impossible work impossible work यानि कि जिस काम को जिस काम का होना possible ही ना हो वो ओवर्शूटिंग कालाता है यानि exaggerated statement hyperboil कालाता है तो चलिए इसे examples के तुरू समझते हैं 10,000 so I at a glance ये wordsworth की poem है डैफोडिल्स उसमें wordsworth बता रहा है कि मैंने डैफोडिल्स देखे और कितने देखे 10,000 एक इबारी में 10,000 so I at a glance यानि कि एक नजट डाली मैंने एक जलग डाली मैंने और उसी में मैंने 10,000 डैफोडिल्स देख लिए एक साथ उसके बारे में बता रहा है तो क्या 10,000 डैफोडिल्स एक साथ 10,000 फूल एक साथ देखे जा सकते हैं तो ऐसा possible नहीं है जिसे हम बोल देते हैं पर वो possible ही नहीं हो पाता है तो वो exaggerated statement hyperbol कहलाती है आगे example में दिया हुआ है I loved Ophelia ये Hamlet का example William Shakespeare का play है Hamlet जिस पर बात में Heather movie भी बनी थी शाहिद कपूर की तो उसका ये example है I loved Ophelia 40,000 brothers could not with call a quantity of their love make up my sum तो इसमें में में बात का है 40,000 brothers तो क्या किसी के 40,000 भाई हो सकते हैं क्या यहाँ पर Ophelia के 40,000 भाई बताए हैं और वो क्या कहता है writer कि मैंने Ophelia से प्यार किया और इतना प्यार किया जितना कि उसके 40,000 भाई मिलकर भी नहीं कर सकते हैं भाई मेरी बराबरी कर सकते हैं वो इतनी, तो क्या किसी के 40,000 भाई हो सकते हैं क्या, तो इस तरह का जब impossible work हो जाता है, तो उस impossible work को exaggerated statement या फिर hyperbole अर्ची शोक्ति अलंकार कहते हैं, फिर है go and catch a falling star, जोन डन की poem है ये, इसका title ही यही है, go and catch a falling star, तो उसकी statement है कि जाओ, और तूटते हुए तारे को पकड़ो, तो क्या किसी तूटते हुए तारे को हम पकड़ सकते हैं, उसे देख तो सकते हैं, लेकिन पकड़ा कभी भी नहीं जा सकता है, तो ये भी impossible work हो जाता है, तो इसलिए इसे hyperbole कहते हैं, the sea rose mountain high, आप यहाँ पर author क्या कहता है, कि the sea जो समु दर पहुँच सकता है, क्या, तो ऐसा कभी possible नहीं हो सकता, उसकी लहरे जरूर उठती है, पर इतनी भी जादा नहीं उठती जितने की एक mountain की हो, तो mountain की height जितना कभी भी कोई सी नहीं चड़ सकता है, उस height तक उसकी लहरे नहीं जा सकती है, तो उसलिए ये भी impossible work हो जाता है और ये hyperball का example बन जाता है, आगे हम देखते हैं, आगे example है, he has tons and tons of money, अब ton की value भी बहुत होती है, कि ton में कितने 1000 किलो आ जाते हैं, तो क्या इतने पैसी किसी के पास हो सकते हैं, कि उन्हों तोलो भी ना जा सके, तो ऐसा कभी भी possible नहीं होता है, इसलिए impossible work है, तो ये अति शोक्ति अलंकार hyperball है, फिर हमारा आज का last example है, he is stronger than a lion, तो lion बहुत खतरनाक होता है, बहुती फुर्तीला भी होता है, और बहुती जोड़दार होता है, तो क्या उसके जितना कोई भी इंसान शक्तिशाली हो सकता है, तो नहीं हो सकता है, तो इसलिए ये भी impossible work बन जाता है हलांकि ये properly hyperball का example नहीं बनता है, लेकिन partially हम देखें तो ये hyperball का ही example बनता है, क्योंकि कोई भी इंसान, lion जितना खतरनाक तेज खुंखार नहीं हो सकता है, ना ही उसकी speed को catch कर सकता है कोई इंसान, इसलिए इसे stronger बताया गया है lion को, तो opposite बात कर रहे हैं हम, तो ये hyperball का example बन जाता है कि कोई इंसान, lion से शक्तिशारी नहीं हो सकता है, तो आज की वीडियो में इतना ही, अगर आपने बागे लिए ट्रेली टर्म्स देखनी है तो description में मैंने link दिया है, उस link पर click करते ही आपको सारे की सारे, जितने भी लिए ट्रेली टर्म्स हैं, उनकी वीडियो झाल